हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रभास और स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Prabhash Mishra पर। दोस्तों, यदि मैं अपनी ज़िंदगी की सबसे ज़्यादा मिस करने वाली चीज़ों की बात करूं तो उसमें एक अध्याय आज जुड़ चुका है। दोस्तों, आज मैं यात्रा कर रहा था सहरसा हमसफ़र की, जो कि दिन के करीब एक बजे आ जानी चाहिए थी मुजफ्फरपुर रेलवे स्टेशन पे, लेकिन ये ट्रेन काफ़ी ज़्यादा लेट हो गई। इस कारण से जो मैं जयनगर रेलवे स्टेशन जाने वाला था वो ट्रिप कैंसिल हो गया और मैं जयनगर रेलवे स्टेशन से एक लाइव नहीं कर सका। इसके लिए बड़ा ही खेद है। लेकिन दोस्तों, आज जो एक उद्घाटन हुआ है उसने कई सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। दोस्तों, कैसा ये उद्घाटन रहा, कैसे ये ट्रेन चली और क्या सब इसमें खास रहा, आज की इस वीडियो में इसी बारे में बात करेंगे पूरी डिटेल के साथ। दोस्तों, इससे पहले वीडियो करूँ मेरा आपसे आग्रह, यदि भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय भी जरूर बताएं। और कुछ शिकायत आपका है तो आप इंस्टाग्राम पे जा सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलो दोस्तों, अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, यदि हम यहाँ पे आज के इस उद्घाटन की बात करें तो यहाँ पे उद्घाटन जो किया गया है वो भारत और नेपाल के प्रधानमंत्री जी के द्वारा संयुक्त रूप से किया गया है जयनगर के नेपाली रेलवे स्टेशन से। दोस्तों, यदि हम यहाँ पे टाइमिंग की बात करें तो दिन के करीब ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट पर यहाँ पे उद्घाटन किया गया। जयनगर रेलवे स्टेशन पे पूरी की पूरी ट्रेन को सजाया गया था और यहाँ पे सबसे पहले हमारे दोनों देशों के प्रधानमंत्री जी ने हरी झंडी दिखाई। उसके बाद जो जयनगर के नेपाली रेलवे स्टेशन पे दोनों देशों के अधिकारी मौजूद थे, यानी कि भारतीय रेलवे के अधिकारी और नेपाली रेलवे के अधिकारी, उन्होंने ट्रेन को हरी झंडी दिखाई। उसके बाद ट्रेन यहाँ से रवाना हुई और सक्सेसफुली यहाँ पे कुर्था रेलवे स्टेशन तक पहुंची, जहाँ पे इस ट्रेन का स्वागत वहाँ के जो स्थानीय नागरिक हैं, नेपाली नेपाली नागरिक, उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से किया। दोस्तों, यदि हम आज यात्रा करने वाले यात्रियों की बात करें तो यहाँ पे आज यात्रियों से कोई भी शुल्क नहीं लिया गया था। सिर्फ गिने चुने यात्रियों को यहाँ पे एंट्री दी गई थी, जिसमें से अधिकतर गण गणमान्य व्यक्ति ही थे, यानी कि सांसद और विधायक की यात्रा कर रहे थे। आम लोगों को बड़ी मुश्किल से टिकट मिली, वही बिना किसी चार्ज के। और दोस्तों, कल से ये ट्रेन सामान्य रूप से दोनों ओर से चलेगी, यानी कि जयनगर से भी और कुर्था से भी। और मैं यदि इसके किराए की बात करूँ तो इसके बारे में पहले ही वीडियो बना चुका हूँ। यहाँ पे दो प्रकार के कोचेस रहने वाले हैं, नॉन एसी और एसी। जो नॉन एसी का मैक्सिमम किराया है वो चौवालीस रुपये होगा इंडियन रुपीज़ में, नेपाली रुपीज़ में ये साठ होगा। और वहीं एसी का जो अधिकतम किराया है वो इंडियन रुपीज़ में एक सौ सतासी रुपये होगा और नेपाली करेंसी में ये तीन सौ रुपये रखा गया है। अब दोस्तों, हमें देखना होगा कि किस तरीके से ये जो रेल है ये भारत और नेपाल के रिश्तों को सुधारती है और साथ ही साथ हमारे उत्तर बिहार के विकास में एक महत्वपूर्ण योगदान देती है। दोस्तों, इस बारे में आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। दूसरा इतना ही, मिलेंगे फिर एक वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।